Hey foodies, welcome to Kiran's cuisine kitchen. तो आज मैं बना रही हूँ सबकी फेवरेट आलू की सब्ज़ी, एकदम भंडारे वाले स्टाइल में हम इसे बनाएँगे, बिना लहसुन प्याज के बनाएँगे, जिसे आप पूरियों के साथ इंजॉय कर सकते हो गर्मा गर्म। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ली है जिसे गर्म होने के लिए रख दिया है। गैस का फ्लेम स्लो रखा है और उसमें डाला है फोर टेबल स्पून ऑयल। ऑयल जैसे ही हल्का सा गर्म हो जाता है उसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो तेज पत्ता, बे लीफ, वन टीस्पून जीरा, हाफ टी स्पून कोरिएंडर सीड, सूखा धनिया जिसे मैंने दरदरा कूट लिया है, पाँच से छः काली मिर्च है, तीन से चार लौंग है और हाफ टी स्पून मैंने लिया है सौंफ। इन सभी खड़े मसालों को हम एक मिनट के लिए स्लो गैस पे पकाएँगे। खड़े मसालों को आपको पकाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये कच्चा नहीं रहना चाहिए। जैसे ही खड़े मसाले बहुत अच्छे से पक जाते हैं उसमें हम डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। आप चाहे तो यहाँ पे पेस्ट भी डाल सकते हैं, जिंजर पेस्ट। अदरक को भी मैं एक मिनट के लिए स्लो गैस पे पकाने वाली हूँ, इसमें भी कच्चापन नहीं रहना चाहिए। अदरक को बहुत अच्छे से सौटे करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ तीन से चार लाल मिर्च, ये सूखी लाल मिर्च है। गैस का फ्लेम अभी भी स्लो ही है, लाल मिर्च बिल्कुल भी जलनी नहीं चाहिए। तो जैसे ही लाल मिर्च अच्छे से पक जाती है उसके बाद हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून हींग। हींग हाफ टी स्पून ज़रूर डालिएगा, आलू की सब्जी में हींग का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो हींग को भी अच्छे से पका लेते हैं। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ दो मीडियम साइज़ के टमाटर जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है और एक तीखी वाली हरी मिर्च है। टमाटर को यहाँ पे आपको ग्रेट करके या फिर फाइनली चॉप्ड करके लेना है, इसकी प्यूरी नहीं बनाई, नहीं तो सब्जी में इतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा और सब्जी का टेक्सचर भी इतना अच्छा नहीं आएगा। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद मैं इसमें मिला रही हूँ मसाले। तो मैंने यहाँ पे वन टीस्पून काश्मीरी मिर्च, हाफ टी स्पून हल्दी, वन टीस्पून तीखी वाली लाल मिर्च, one teaspoon coriander powder, one fourth teaspoon लिया है अमचूर पाउडर और वन टीस्पून डाला है सॉल्ट। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अनुसार बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं। तो मसाले और टमाटर को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जब आप टमाटर ग्रेट करते हैं या फिर चॉप्ड करके लेते हैं तो उसकी स्किन आपको नहीं लेनी है, स्किन को अलग कर ले। तो ये देखिए मैंने इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसे ढक कर कम से कम पाँच मिनट के लिए कुक करेंगे स्लो फ्लेम पे, ताकि जो ऑयल है वो अलग हो जाए।
आफ्टर फाइव मिनट्स आप देख सकते हैं जो ऑयल है वो काफ़ी अलग हो गया है टमाटर से और टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं और सब्ज़ी का कलर भी काफ़ी अच्छा आया है क्योंकि हमने इसमें काश्मीरी मिर्च मिलाई है। उसके बाद इसमें आपको डालना है चार मीडियम साइज़ के आलू। जो साइज़ के आप टमाटर लेते हैं उसी साइज़ के आपका आलू लेने हैं। आलू को मैंने दो से तीन घंटे पहले बॉईल कर लिया था। यहाँ पे जब आप सब्ज़ी में आलू मिक्स करते हैं मीन्स टमाटर के साथ, तो आलू जो है बिल्कुल ठंडे होने चाहिए, गर्म आलू नहीं होने चाहिए और आलू को एकदम सॉफ्ट बॉईल नहीं करना है। गरम गरम आलू अगर आप टमाटर में मिलाएंगे तो आलू जो है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे और सब्जी का टेक्सचर और टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। तो आलू को मैंने टमाटर के साथ बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है, दो मिनट तक इसे पकाया है। उसके बाद आपको इसमें पानी डालना है। इस सब्जी की खासियत ये रहती है कि आपको आलू को नाइफ से कट नहीं करना है, हाथों से ही तोड़ना है और अनइवन पीसेस रहते हैं। कुछ पीसेस बड़े रहेंगे, कुछ पीसेस छोटे रहेंगे, तभी सब्जी का जो टेस्ट है एकदम हलवाई लोग जैसे बनाते हैं वैसा आएगा। यहाँ पे आपको आलू के टुकड़े करने हैं, आलू को मैश नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो जैसे ही पानी में एक बार बॉयल आना स्टार्ट हो जाता है तो इसे ढककर हम तीन से चार मिनट के लिए इसे कुक करेंगे। तो after three to four minutes ये देखिए ऑयल जो है साइड से अलग हो गया है, सब्जी का कलर भी काफ़ी अच्छा आया है और सब्जी में थोड़ी सी थिकनेस भी आ गई है। तो अब मैं इसमें मिला देती हूँ वन टीस्पून कस्तूरी मेथी और वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला। ये होममेड गरम मसाला है इसलिए मैंने यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून लिया है। अगर आप मार्केट वाला गरम मसाला यूज़ करते हैं तो फिर आपको हाफ टी स्पून डालना है। ये गरम मसाला काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और मुझे गरम मसाला बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है सब्जियों में, इसीलिए मैंने सिर्फ वन फोर्थ टी स्पून डाला है। गरम मसाला डालने के बाद आपको सब्जी को ऐसे खुले ही दो मिनट के लिए पकाना है, फिर उसके बाद आपको हरा धनिया डालना है। तो यहाँ पर हमारी जो सब्जी है वो बनके रेडी है। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सब्जी में आप थोड़ी सी ग्रेवी रखिएगा because जैसे ही सब्जी ठंडी होगी थोड़ी सी तो ये और ज़्यादा थिक हो जाएगी। तो चलिए इसे सर्व करते हैं। तो गर्मा गर्म इस सब्जी को आप पूरी के साथ या फिर चावल के साथ इंजॉय करें। आप एक बार ये सब्जी जो है ज़रूर बनाइएगा। इस सब्जी के सामने जो लहसुन प्याज वाली आलू की सब्जी रहती है वो भी काफ़ी फीकी लगती है। सब्जी को देखकर आपको भी मन कर रहा होगा ना अभी के अभी बना के खाने का।
इस सब्जी के साथ अगर गर्मा गर्म पूरियाँ मिल जाए तो क्या कहना। तो एक बार मैं सब्जी जो है आपको पास में से दिखाती हूँ, इसकी थिकनेस देखिए, ये थोड़ी सी ठंडी हो गई है तो और थोड़ी सी थिक हो गई है पहले से। मेरे तो अभी से मुंह में पानी आ रहा है। जल्दी से रिकॉर्डिंग बंद करके मैं इसे एंजॉय करने वाली हूँ गर्मा गर्म पूड़ियों के साथ। तो जल्दी से recipe लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको recipe कैसी लगी है। Tata, bye bye, take care, thank you.